हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विनीता। स्वागत है आपका मेरे channel Vinita sweet home Rasoi में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं Diwali special sweet recipe, traditional बेसन की बर्फी, या जिसे हम बेसन की चक्की भी बोलते हैं। इसे बनाना बहुत इजी है और आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं, एकदम मार्केट जैसा लग रहा है। तो इसी की recipe मैं आज आपके साथ में with perfect measurement and tips के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ इसके लिए मैंने लिया है एक कप घी। बिल्कुल भाई, मिठाई है तो मिठाई में तो घी लगना ही है और घी में बिल्कुल हमने कंजूसी नहीं करनी है। तो यहाँ मैंने एक कप घी लिया है। तो एक कप घी में मैंने यहाँ जस्ट डबल दो कप बेसन लिया है। यहाँ मैंने हल्का दाने दानेदार बेसन या जो थोड़ा मोटा होता है ना, जिसके हम लड्डू बनाते हैं, वो वाला बेसन मैंने लिया है, जिससे हमारी जो बर्फ़ी है वो भी दानेदार बनेगी। तो इसको मैं अभी तो लो टू मीडियम फ्लेम पर चला रही हूँ और जैसे ही इसमें बबल आने स्टार्ट हो जाएंगे तो मैं जो इसका फ्लेम है ना वो एकदम लो कर दूंगी और लो फ्लेम पे फिर हमने इसको अच्छे से भूनना है। तो आप देख पा रहे हैं इसमें जो बबल है ना आना स्टार्ट हो गए हैं। अब मैंने फ्लेम को एकदम लो कर दिया है। लो फ्लेम पे बढ़िया सा कलर आने तक, खुशबू आने तक हमने इसको भूनना है। देखिए कितना बढ़िया इसमें धीरे धीरे कलर भी चेंज हो रहा है। तो बस इसको हमने लगातार चलाते रहना है, नहीं तो ये बेसन जो है ना नीचे से जल जाएगा। तो जब तक ये बेसन को भी हम चलाते जा रहे हैं एक हाथ से, और जब तक हम इसकी चाशनी भी दूसरे साइड में रेडी करने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ मैंने एक कप चीनी ली है और एक कप चीनी में मैंने एक कटोरी पानी डाला है। पानी आप देख पा रहे हैं चीनी से लगभग आधा इंच ऊपर पानी है। तो बस चाशनी बनाने रख देते हैं। चाशनी भी साथ साथ में बनती जाएगी। तो देखिए चीनी जो है ना वो मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा कलर ऐड कर देंगे, जिससे जो मिठाई का कलर है वो एकदम मार्केट जैसा आ जाएगा। कलर ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो डालिए, अदरवाइज स्किप कर दीजिए। देखिए हमारा बेसन भी ऑलमोस्ट भुनने वाला है, इसका कलर बढ़िया सा आ गया है, गोल्डन कलर। और जो इसमें हमने चाशनी, जो मैंने आपको टिप्स बताया था ना, तो वो इम्पोर्टेंट टिप्स ये है कि जो चाशनी है ना इसकी, उसमें आपको बहुत ध्यान रखना है। इसकी जो चाशनी है वो बहुत ज़्यादा ना तो पतली होनी चाहिए और ना ही गाढ़ी होनी चाहिए, यानी कि हमको इसकी एक तार और दो तार के बीच की चाशनी बनानी है, क्योंकि अगर एक तार की रही तो जो मिठाई हमारी लूज़ हो जाएगी, अच्छे से बर्फ़ी नहीं जमेगी, और दो तार की होगी तो टाइट हो जाएगी। तो इसका एक तरीका है, यहाँ मैंने पानी लिया है, पानी में चाशनी डाल दी। आप देख पा रहे हैं इसकी जेली टाइप बन रही है, बहुत हार्ड नहीं है, सॉफ्ट जेली बन रही है। तो बस जो हमारी चाशनी है ना वो एकदम रेडी है और इधर हमारा बेसन भी अच्छे से भुन चुका है। तो इसकी भी हमने फ्लेम बंद करके दोनों को नीचे उतार दिया था गैस से, और गैस से नीचे उतारने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स किया हुआ है।
गैस के ऊपर ही हम लोग अच्छे मिक्स नहीं करेंगे, फ्लेम को बंद करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे एक ही डायरेक्शन में। देखिए बढ़िया अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हो, इतनी बढ़िया बर्फ़ी जमने वाली है ना फ्रेंड्स कि आप मार्केट की लाना बिल्कुल बंद कर देंगे। तो यहाँ मैंने ट्रे ली है और ट्रे में मैंने ग्रीस कर लिया है, इसको अपना पूरा बैटर फैला दूंगी। आप ट्रे की जगह प्लेट वगैरह किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने इवनली अच्छे से फैला दिया है, थोड़ा सा टैप कर दिया है और अब इसको हम थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं। तो गार्निश करने के लिए यहाँ मैंने थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता ले लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही मैंने थोड़े से डाल दिए हैं बारीक कटे हुए बादाम। और इसके बाद है ना हम अपनी बर्फ़ी को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे रूम टेम्परेचर पे लगभग आधे से एक घंटे के लिए, जिससे कि जो मिठाई है ना हमारी सेट हो जाएगी। और इसके फिर उसके बाद में हम पीस कट करेंगे। तो देखिए हमारी मिठाई है वो ठंडी हो चुकी है, इसको हमने रूम टेम्परेचर पर रख दिया था एक घंटे के लिए। अब हम इसके पीस कर रहे हैं, आप देख पा रहे हैं कितना स्मूथली इसकी कटिंग हो रही है, एकदम परफेक्ट। देखिए इसके पीस पीसेस आप अपने अकॉर्डिंग छोटे बड़े जैसा भी आपको शेप पसंद हो वो आप कर सकते हैं। आपको देखने से ही फ्रेंड समझ में आ रही होगी कि कितनी सॉफ्ट और टेस्टी लगने वाली है ये मिठाई, और घर की बनी हुई है तो फ्रेश है, हेल्दी है। तो अब हम इसको कट करने के बाद एक पीस निकाल के देखा है हमने। देखिए एकदम परफेक्ट इसकी थिकनेस है और परफेक्ट शेप भी दिख रहा है आपको, दिखने में कितनी सॉफ्ट लग रही है। तो इसी तरीके से मैं इसके सारे पीसेस निकाल के प्लेट में रख देती हूँ। देख पा रहे हैं फ्रेंड्स इसे बनाना कितना इजी है। बस इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो एक टिप था आपके लिए वो चाशनी है। चाशनी हम लोगों को ध्यान से बनानी है। अगर चाशनी ज़रा भी लूज़ हुई या टाइट हो गई है तो हमारी जो बर्फ़ी है ना वो एकदम स्मूथ नहीं बनेगी। अगर टाइट होती है तो बर्फ़ी हमारी बिखर जाएगी, इसलिए चाशनी आप केयरफुली बनाइएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंचे। Thank you.